क्या हुआ जब 9 महीने की PREGNANT महिला अकेले जंगल में फंस गई? चलिए जानते हैं पूरी कहानी। 2014 के वक्त एम्बर नाम की एक 9 महीने की PREGNANT महिला कार से अपने मम्मी पापा के घर जा रही थी। इसी बीच एक विशाल घना जंगल पड़ता था, जहाँ से लोग ना के बराबर जाया करते थे। लगभग दोपहर का वक्त था और इस जंगल के बीच एम्बर की कार का पेट्रोल खत्म हो जाता है। उसने कॉल करने की कोशिश करी, पर वहाँ नेटवर्क ही नहीं था। कुछ ही देर बाद गर्मी की वजह से उसके पेट में भयंकर दर्द शुरू हो गया और वहाँ कई किलोमीटर तक कोई नहीं था जो एम्बर की मदद कर सके। ऐसी स्थिति में एम्बर ने जो किया वो आपका दिमाग हिला देगा। दरअसल एम्बर के पेट में दर्द शुरू होते ही वो कार के पीछे बैठ गई और उसने अकेले गर्मी में एक बच्चे को जन्म दिया। वो कुछ दिनों तक उसी कार में लेटी रही, इस तलाश में कि कोई आकर उसकी मदद कर दे, लेकिन तीन दिन बीत गए, वहाँ कोई नहीं आया। उसके पास थोड़ा पानी और सेब था, उसे खाकर वो ज़िंदा थी, लेकिन तीसरे दिन वहाँ कुछ मधुमक्खियाँ भिनभिनाने लगी और उसके और उसके बच्चे को काटने लगी। अपने बच्चे को बचाने के लिए एम्बर ने एक स्प्रे लिया, लाइटर चालू किया और उसकी मदद से मधुमक्खियों को जलाने लगी। इस बीच कुछ मधुमक्खियाँ जलते हुए जंगल में घुस गई और उसी की वजह से जंगल में आग लगना शुरू हो गई। कुछ घंटों बाद जंगल में भयंकर आग लग गई और उसे बुझाने के लिए इमरजेंसी फायर फाइटर की टीम आ पहुँची। एम्बर की स्थिति को देख उसे हॉस्पिटल ले जाया गया और आज एम्बर और उसकी बच्ची सही सलामत अमेरिका के कैलिफ़ोर्निया में रहती है। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में।